गुड मॉर्निंग एवरीवन, आज हम लोग फैक्टराइजेशंस के बारे में देखेंगे, ठीक है। फैक्टराइजेशन it means गुणनखंड होता है, उसको हम फैक्टराइज करते हैं, उसके पार्ट्स पार्ट्स को जो है मल्टीपल में कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। If a polynomials p x can be write as product of polynomials, यानी कोई भी पॉलिनोमियल्स पी एक्स के फॉर्म में जो रहेगा उसे हमें प्रोडक्ट के रूप में लिखना है, ठीक है। Right, written as product of a polynomial. तो पॉलिनोमियल को हम पहले किसमें कन्वर्ट कर लेंगे, प्रोडक्ट में कन्वर्ट करेंगे, राइट, लिखेंगे से g x and h x such that p x equal to g x, ठीक है। वहां उसमें जो हमारा पी एक्स, जी एक्स और एच एक्स जो होगा वो उसके अलोंग्स जो है पी एक्स जो है हमारा जी एक्स के बराबर होगा, और h x and degree of g x and h x is at least one, दोनों का डिग्री जो है हमारा एटलीस्ट वन होगा, ठीक है। हाईएस्ट मतलब पावर जो है मिनिमम वन होगा जी एक्स और एच एक्स का, ठीक है, at least one. Then g x and h x are called factors of p x. इस प्रकार से हम जो है जी एक्स और एच एक्स के फैक्टर को हम फैक्टर, फैक्टर पी एक्स कहेंगे, पी एक्स के फैक्टर कहेंगे। The process by which polynomials can be factorised is called factor, और इस प्रक्रिया को जो है हम लोग फैक्टराइजेशन कहते हैं, ठीक है। अब इसमें कुछ एग्जांपल्स हम लोग देख लेते हैं। यहां जो हमको क्वेश्चन दे दिया गया है a square b minus a b square, ठीक है, a square b minus a b square में अब इसे हमें क्या करना है, फैक्टराइज फॉर्म यानी प्रोडक्ट फॉर्म में हमको लिखना है। तो प्रोडक्ट फॉर्म में लिखने के लिए हम इसमें देखेंगे तो इन दो टर्म, टर्म हमारा दो है तो दोनों टर्म में हमें क्या कॉमन आ रहा है, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसका कॉमन फैक्टर को निकालेंगे जो इसमें कॉमन है। तो यहाँ देखिए आपको a to the power two है और यहाँ पर देखिए a to the power one है, यानी a to the power one दोनों में कॉमन है, क्योंकि हम जानते हैं मल्टीप्लीकेशन में जो है सेम बेस का पावर क्या होता है, ऐड होता है। मल्टीप्लीकेशन में सेम बेस का पावर क्या होता है, ऐड होता है। तो उस फॉर्म से ए दोनों से कॉमन आएगा और बी दोनों से कॉमन आएगा, ठीक है। तो ए और बी हम इससे कॉमन ले लिए, तो ए और बी कॉमन ले लिए इस टर्म से, तो यहाँ पर हमारा ए स्क्वायर है, it means to ए है, दो ए हमें हमारे पास में, तो दो ए में एक ए हमको बच गया, माइनस बी तो हमारा कॉमन ही आ गया। अब यहाँ पर ए एक है तो ए कॉमन आ गया, और यहाँ पर बी दो है तो बी से एक बी निकल गया तो कितना क्या बचा, एक बी बचा, ठीक है। तो ये हमारा हो गया क्या, इसका फैक्टराइजेशन हो गया, ठीक है। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे Eighteen a to the power cube y to the power four p to the power five minus seven a to the power four y to the power five p to the power three plus eighty one a to the power five y to the power cube p to the power four. अभी हम लोग डिफिनीशन में देखे थे कि पी एक्स और जी एक्स और एच एक्स में जो है एटलीस्ट वन पावर डिग्री होना चाहिए, ठीक है। तो वन डिग्री जो होगा उसको हम कॉमन ले सकते हैं, तो वन डिग्री से ज़्यादा भी होना चाहिए। अब इसमें देखिए कि 18, 7 और 81 तीन कांस्टेंट टर्म है, तीनों कांस्टेंट टर्म से हमारा क्या कॉमन आ रहा है, ठीक है। तो सेवन जो है वो हमारा क्या है, फैक्टराइज होने वाला नंबर नहीं है, ठीक है। तो फैक्टराइज होने वाला नंबर नहीं है तो सेवन से तो कुछ कॉमन हमको नहीं आएगा, तो 18 और 81 इन तीनों से भी कोई भी ऐसा फैक्टर कॉमन चीज नहीं है जिससे हम कॉमन ले सकते हैं, ठीक है। तो अगर कुछ भी कॉमन नहीं आ रहा तो वन उससे हम कॉमन निकाल सकते हैं, तो वन हो गया उसका। अब यहाँ देखिए ए क्यूब है, तो ए का टर्म जो है ए फोर है और ए क्यू है, तो सबसे छोटा लिस्ट टर्म जो है ए का हमारा क्या है, ए क्यू है, तो ए क्यू हम कॉमन निकाल लेंगे। Y to the power four देखेंगे, y to the power four, y to the power five, y to the power three, तो y का जो है सबसे छोटा नंबर जो हमारा क्या होना, y to the power three है, तो y to the power three common ले लेंगे। P का टर्म जो है, अब p में देखिए सबसे छोटा टर्म हमारा क्या है, p to the power q है, तो p to the power q तीनों से कॉमन हमारा आएगा, ठीक है। अब कॉमन निकाल लिया गया है, अब इसमें जो है जो बचा उसको हम लिखेंगे। तो फर्स्ट टर्म से जो है हमारा वन यानी एटीन कांस्टेंट टर्म तो हमारा रह गया। अब ए क्यूब है तो ए क्यूब तो यहाँ है तो ए क्यूब पूरा कॉमन आ गया। Y to the power four है तो y to the power four से y to the power three हम कॉमन ले चुके हैं, तो यहाँ y बचा। P to the power five है तो p to the power five से p to the power three हम निकाल चुके हैं, तो p to the power two हमारा बचा। Minus seven a to the power four से a to the power cube बाहर आया है तो ए बचा। Y to the power five से y to the power three बाहर आया है तो y to the power two बचेगा। P to the power three common ही आ गया, plus eighty one a to the power two y cube common आ गया है, p to the power four है, p to the power four से p to the power three बाहर आ गया तो हमारा क्या बचा, p बचा, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। ये हमारा क्या कहला जाएगा, इसका फैक्टराइजेशन, ठीक है। पी एक्स का जो है ये हमारा क्या है, फैक्टराइजेशन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे हमारा है x square minus sixteen x plus sixty four. तो यहाँ देखिए अब आपको टर्म तीन गो हो गया और तीनों में जो है अलग अलग वेरिएबल्स में पावर है। फर्स्ट वेरिएबल जो हमारा एक्स स्क्वायर है, दूसरा में टर्म जो हमारा सिक्सटीन एक्स है, तो यानी दोनों का पावर भी मैच नहीं हुआ। तीसरे टर्म में जो हमें कांस्टेंट टर्म दिया गया, ठीक है, तो इसको हम फैक्टराइज करेंगे। तो इसको हम फैक्टराइज कैसे करेंगे, तो सबसे पहले इस टर्म को फैक्टराइज करने के लिए आप याद रखिएगा कि एक्स स्क्वायर और कांस्टेंट टर्म को हम मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो इन दोनों का आपस में क्या करेंगे, पहले मल्टीप्लाई करके देखेंगे क्या आ रहा है। तो sixty four into x square, it means sixty four x square हमारा हो जाएगा, ठीक है। अब इस सिक्सटी फोर एक्स स्क्वायर हमको लाना है, तो वह जो है इस माइनस सिक्सटीन एक्स को हम किस प्रकार से तोड़ेंगे, तो तोड़ने का क्रम जो हमारा होगा उसको सिक्सटीन माइनस सिक्सटीन को किस तरह से जोड़ने, उसमें क्या जोड़ने और क्या घटाने, ठीक है, पर जो है हमको 64 आएगा। और जोड़ने और मल्टीप्लाई करने के बाद 64 लाना है और जोड़ने घटाने के बाद हमको 16 लाना है, ठीक है। तो इसको हम तोड़ेंगे x square minus eight x minus eight x plus sixty four. तो यहाँ हम सिक्सटी फोर सिक्सटीन को किसी भी ढंग से तोड़ सकते हैं, लेकिन हमको फैक्ट क्या देखना है कि प्लस सिक्सटी फोर आना है। तो एट को एट से मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी फोर आएगा, तो माइनस एट और माइनस एट को भी मल्टीप्लाई करेंगे तो minus minus plus eight into eight sixty four हो जाएगा, और दोनों माइनस में साइन है तो माइनस एट और माइनस एट ऐड होके क्या हो जाएगा हमको माइनस सिक्सटीन आ जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ को ध्यान रखना हमको, ताकि इक्वेशन में इक्वेशन जो हमारा हो बैलेंस में रहे। अब पेयर लगा देंगे, ठीक है, इसको क्या करेंगे पेयर लगा देंगे। पेयर लगाने के क्रम में अब दो दो टर्म आ गया है, उसमें देखेंगे कौन सा कॉमन हमको आ रहा। तो फर्स्ट टर्म में देखिए आप दोनों में x है, वेरिएबल है, तो दोनों से x common आ गया, x minus eight minus. अब दूसरा टर्म जो हमारा पेयर था उसमें देखिए आपको एक, एक में वेरिएबल है और एक में वेरिएबल नहीं है, तो वेरिएबल नहीं है तो नॉन वेरिएबल में कॉमन कुछ आएगा, तो एट वन जा एट और एट एट जा सिक्सटी फोर, यानी एट इससे भी कॉमन आ रहा, एक्स प्लस से माइनस कॉमन ले लिए माइनस एट। अब यहाँ आपको देखिए कि x minus eight आपको यहाँ भी आया है और x minus eight आपको यहाँ भी आया। अगर आपको फैक्टराइजेशन के क्रम में यह दोनों फैक्टराइज टर्म जो है सेम नहीं है, तब आप समझिए आपका ऊपर जो है कहीं मिस्टेक हुआ हो, उसे आपको सुधारना है, ठीक है। तो ये दोनों हमेशा क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। ये दोनों हमेशा क्या होना चाहिए, सेम होना चाहिए। सेम है, अब इस दोनों को क्या करेंगे, दोनों से कॉमन निकाल लेंगे। तो x minus eight हमारा कॉमन आ गया, तो यहाँ हमको क्या बचा, x बचा, और यहाँ हमको माइनस एट बचा, ठीक है, that's clear. इसी को हम लोग क्या कहेंगे, फैक्टराइजेशन कहेंगे, ठीक है। अब इसमें आपको टू टर्म्स का है, कुछ और एग्जांपल देख लेते हैं।
अगला क्वेश्चन हमारा है x square plus three root three x plus six, x square plus three root three x plus six. तो यहाँ देखिएगा आप, एक रेशनल नंबर है और एक इरेशनल नंबर है, तो इन दोनों को हम लोग हमें फैक्टराइज करना है। तो फैक्टराइज कैसे करेंगे, तो सबसे पहले एक्स स्क्वायर को एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे, सिक्स एक्स स्क्वायर आएगा। यानी बीच के टर्म को हमको इस प्रकार से फैक्टराइज करना है कि इसको जोड़ने या घटाने पर थ्री रूट थ्री एक्स आ जाए, जो कि प्लस में होना चाहिए, और मल्टीप्लीकेशन करने के दौरान जो है सिक्स आना चाहिए। ठीक है, तो x square plus two root three x plus root three x plus six. अब यहाँ देखिए कि रूट टू रूट थ्री को रूट थ्री से ऐड करेंगे तो ये हमारा थ्री रूट थ्री पुर जाएगा, क्योंकि यहाँ नहीं कुछ तो वन रूट थ्री है, तो टू और वन ऐड होकर थ्री रूट थ्री आ गया, तो हमको सिक्स कैसे आएगा, तो टू रूट थ्री को अगर हम रूट थ्री से मल्टीप्लाई करते हैं तो टू इंटू रूट थ्री को रूट थ्री से मल्टीप्लाई किए तो थ्री, और थ्री टू जा सिक्स हमारा हो रहा है। ठीक है, तो यानी यह जो है हमारा इक्वेशन बैलेंस में है। ठीक है, तो बैलेंस में है तो यानी हमारा एडिंग और सब्सट्रैक्टिंग जो है वह सही है। अब इसको जो है हम लोग क्या करेंगे, पेयर लगा देंगे। अब पेयर लगाने के बाद जो है इसमें वेरिएबल है, इसमें भी वेरिएबल है, दोनों कांस्टेंट टर्म इसमें नहीं है। यहाँ पर कांस्टेंट टर्म वन है, यहाँ पर कांस्टेंट टर्म टू रूट थ्री है, तो यानी वेरिएबल हमको इससे क्या होगा, कॉमन आएगा। तो वेरिएबल में x to the power two और x to the power one, तो एटलीस्ट वन छोटा पावर कॉमन आएगा, तो एक्स कॉमन आ गया, तो x plus two root three, x plus two root three हमारा हो गया। अब सेकेंड टर्म वाले में देखेंगे तो प्लस, तो रूट थ्री एक्स और प्लस सिक्स है, root three x plus six है, तो एक में वेरिएबल है और एक में वेरिएबल नहीं है, इट मीन्स वेरिएबल कॉमन नहीं आएगा। तो वेरिएबल कॉमन नहीं आएगा तो कांस्टेंट टर्म देखेंगे। तो अभी हम आपको फैक्टराइज करके दिखाए थे कि सिक्स जो आया था हमको two root three into root three से आया था, तो हम यहाँ पर सिक्स को जो है two root three root three लिख सकते हैं। ठीक है, तो टू रूट थ्री और रूट थ्री लिखने के क्रम में जो है हमारा रूट थ्री दोनों से कॉमन आ रहा है, तो रूट थ्री कॉमन ले लिए, x plus two root three. ठीक है, अब यहाँ देखिए दोनों जगह जो है आपका टर्म कॉमन आ चुका है। अब कॉमन आ चुका है तो दोनों से उसको हम कॉमन ले लेंगे, x plus two root three common आ गया हमारा। अब रिमाइंडर क्या बचा, एक्स और प्लस रूट थ्री। ठीक है, तो इसी तरह से हम इसको जो क्या करेंगे, फैक्टर फैक्टराइजेशन कर सकते हैं। ठीक है, बाकी कुछ क्वेश्चंस को आप लोग बना के भेजिए, जहां पर प्रॉब्लम हो उसे हम सॉल्व करके बताएंगे। Thank you.